Welcome to pure cooking. इस वीडियो में मैं Hyderabadi Shadiyon Wali harees की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बिल्कुल बावर्ची स्टाइल है। देख सकते हैं आप कितनी रेशेदार और स्टिकी बनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने गेहूँ लिया है दो कप और इसको ग्राइंडर में मैंने इस तरह से थोड़ा सा पल्स कर लिया है। आप चाहें तो दलिया ले, लेकिन गेहूं के इस तरह के रवा बनाने से harees और अच्छी बनती है। तो इस तरह से मैंने लिया है। तो ये 500 ग्राम लेना है। इसे धो के अच्छे से भिगा के रखेंगे चार पाँच घंटे के लिए। ये भीगना चाहिए, तभी harees जल्दी, harees का गेहूं जल्दी गल जाएगा। अब देखिए एक मुट्ठी भर मैंने माश की दाल ली है और इसी तरह से बिना छिलके वाली गोल माश की दाल लेनी है, इससे स्टिकी बनेगी harees. इसे भी धो के भिगा दिया मैंने चार पाँच घंटे के लिए। अब देखिए चार पाँच घंटे के बाद में गेहूँ अच्छे से हमारा सोख हो गया है। इसे पॉट में मैंने ऐड कर दिया है। इसी में ऐड करेंगे माश की दाल और इनको अच्छे से दाल के हमने गला लेना है। इतना गलना चाहिए कि इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर सकें। इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के हिसाब से, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर और 500 ग्राम दूध। ये दूध टोन्ड Milk है, क्योंकि शादियों में जो harees बनती है ये वही रेसिपी है, तो इसीलिए मैं इसमें दूध डाल के पका रही हूँ। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे जब तक कि ये दूध सूख जाएगा और ये दलिया जो है अच्छे से हंड्रेड परसेंट पक नहीं जाता। थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इसको मैं इसी तरह पका रही हूँ। कुकर में कभी-कभी ये जल जाता है। तो जब तक दलिया गलता है हम गोश्त भी पका लेंगे। तो देखिए दो, दो किलो मैंने गोश्त ले लिया है, यानी कि एक वन इस टू फोर का रेशो लिया है मैंने। शादियों में इसी तरीके से बनाया जाता है हैदराबादी फंक्शंस में। चार हिस्से गोश्त और एक हिस्सा गेहूं का दलिया। इसमें ऐड करेंगे 250 ग्राम हरी मिर्च, टेस्ट के हिसाब से नमक, आठ इलायची, आठ लौंग, दो टीस्पून काली मिर्ची, साबित काली मिर्ची, वन टीस्पून shah Zeera, हाफ टी स्पून Kabab Chini. देखिए ये Kabab Chini है, दो इंच की Cinnamon Stick है और लौंग है आठ। ये सब चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे और दो बे लीफ ऐड करेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे और हल्दी पाउडर। और ये तेल है, मैंने पहले से ही प्याज फ्राई करके रखी है harees को गार्निश करने के लिए और यूज़ करने के लिए, तो उसी का मैं तेल यूज़ कर रही हूँ। 250 ग्राम अब डाल रही हूँ, 250 ग्राम हम बाद में ऐड करेंगे। और पानी डाल दें। पानी दो ग्लास डालना है क्योंकि हमें इसका स्टॉक अच्छा खासा चाहिए। और ये जो गोश्त है ये बोन भी लिया है मैंने, हड्डी वाला है, क्योंकि harees में हड्डी वाले गोश्त का ही harees का स्टॉक अच्छा बनेगा और टेस्टी बनेगी harees. क्वार्टर टी स्पून ही इसमें हमने हल्दी पाउडर डालनी है। ज़्यादा हल्दी पाउडर डालेंगे तो फिर पीली पीली लगेगी harees, तो इसलिए क्वार्टर टी स्पून हरी हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और टू टेबल स्पून भर के हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट और अच्छे से मिक्स करें। और आठ से दस विजिल होने तक इसको हमने पकाना है, क्योंकि गोश्त को हमने बिल्कुल सॉफ्ट होने तक पका लेना है।
अब देखिए सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसका लिड लगा देंगे और गला लेंगे गोश्त को। इतनी देर में देखिए harees का रवा गाढ़ा होने लगा है तो मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। टोटल मैंने एक लीटर दूध ऐड किया है। आप चाहें तो गर्म पानी ऐड करें, लेकिन दूध में harees बहुत ही टेस्टी बनती है, तो ज़रूर ट्राई करें दूध के साथ में। अब इसको फिर से हम मीडियम फ्लेम पर ढककर रख देंगे जब तक कि ये दलिया जो है हंड्रेड परसेंट गल नहीं जाता। इतनी देर में यहाँ पे मैं पोटली का मसाला यूज़ कर रही हूँ। पोटली का मसाला आपको हैदराबाद में किसी भी शॉप में मिल जाएगा। इसकी डिटेल रेसिपी मेरे चैनल पे है, मैं उसका लिंक आपसे शेयर कर दूँगी। इसमें खस होता है, ड्राई जिंजर, धनिया, काली मिर्च, सूखा गुलाब का पत्ता, बड़ी इलायची और काली मिर्ची, इन सबको पानी में डाल के हाफ होने तक इसको हमने अच्छे से बॉईल करना है। जो शादियों वाली harees होती है उसकी फ्लेवर की राज यही होती है, तो मैं ये ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो ऐड करें, लेकिन इससे जो harees है वो एक लेवल और ऊपर चली जाएगी, तो ज़रूर ऐड करें। देखिए थोड़ा सा दूध मैंने और डाल लिया है, काफ़ी हद तक दलिया अब गल चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा और पका लेंगे जब तक ये हंड्रेड परसेंट गल नहीं जाता। देखिए दलिया और दाल अच्छे से अब गल गई है। अब इसको निकाल के ठंडा कर लेना है और ठंडा करके अब हम इसको ग्राइंडर में पीस लेंगे। बावर्ची लोग इसे एक उनका एक लकड़ी का होता है उससे मैश करते हैं, लेकिन मैं ग्राइंडर में ही पीस रही हूँ क्योंकि इतना स्टैमिना नहीं है। इतनी देर में देखिए गोश्त भी हमारा अच्छे से गल गया है। इस तरह से मैं इसमें नाइफ़ ऐड देख रही हूँ तो बिल्कुल गल गया है। तो इसको हम निकाल के ठंडा कर लेंगे गोश्त को। गोश्त को ग्राइंडर में नहीं पीसना है और ये जो स्टॉक है ये स्टॉक डालते हुए हमें दलिया पीसना है। दलिया में पानी नहीं डालें। ये देखिए जो स्टॉक है स्टॉक डालें और उसके साथ में थोड़े थोड़े आप मसाले डालें, हरी मिर्ची और आ, काली मिर्ची वगैरह। अब देखिए मैं गोश्त को इस तरह से मैशर से ही मैश कर रही हूँ क्योंकि ग्राइंडर में ये बिल्कुल पेस्ट सा हो जाएगा। अब ये harees का दलिया और गोश्त को मैंने अच्छे से मिक्स दलिया को पीस लिया है और गोश्त को अच्छे से मैश कर दिया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले हम और स्टोव पर रख दिया है मैंने हाई फ्लेम पर। अब हमने इसके अंदर जो गोश्त के बचे हुए बोन्स और स्टॉक बचा हुआ है वो ऐड करेंगे। स्टॉक ज़रूर डालें, इससे harees अच्छी लगेगी। बोन्स आप चाहें तो डालें, वरना इस नहीं यूज़ करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन स्टॉक ज़रूर यूज़ करें। मुझे बोन्स पसंद है harees में तो मैं ऐड कर रही हूँ। साथ में हम इसमें जो हमने पोटली का मसाला का पानी है वो भी हम ऐड कर देंगे ताकि थोड़ी सी हमारी harees लूज़ आउट हो जाए। अब हाई फ्लेम पर इसको हमने तकरीबन आधा घंटा हिलाते हुए पकाना है। जितना गोश्त और दलिया, जो गोश्त गेहूं का दलिया है, गोश्त और दलिया एक साथ पकेंगे, harees उतनी ही मज़ेदार होगी। आपने देखा होगा शादियों में काफ़ी देर तक इसको हाई फ्लेम पर ही पकाया जाता है और घोटा जाता है। साथ साथ में घोटते जाएं। अब मैंने मुट्ठी भर के तली हुई प्याज इसमें ऐड कर दी और इसको मिक्स करते हुए कम से कम हाई फ्लेम पर आधा घंटा पका लेंगे। और यहाँ पे साइड में मैं थोड़े से काजू भी फ्राई कर रही हूँ, हंड्रेड ग्राम है। अब देखिए ये harees का दलिया बहुत ही अच्छे से पककर तैयार है।
और बिल्कुल वैसे ही लग रही है जैसे आप होटलों में या Hyderabadi Functions में खाते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे बाकी का भी तेल। तो 500 ग्राम तेल मैंने गरम किया था, थोड़ी सी प्याज डाल तल के मैंने गोश्त के साथ पका लिया था। अब लास्ट में ऐड करेंगे। अब लास्ट में ऐड करेंगे एक बंच कोथमीर कटा हुआ, थोड़े से गुलाब के पत्ते, फ्राइड काजू और फ्राइड अनियन। और अब हम स्टोव की फ्लेम लो कर देंगे और इन सब चीज़ों को मिक्स करके दम दे देंगे harees को एक पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर। इस तरह से इन सारी चीज़ों का फ्लेवर harees में आ जाएगा। लास्ट में हम इसे ऐड करेंगे 50 ग्राम असली घी और सर्व कर देंगे टेस्टी harees को। गर्मा गर्म ही सर्व किया जाता है harees को शादियों में, तो गरम गरम सर्व करें, ठंडी होगी तो अच्छी नहीं लगेगी। और harees की एक बात मैं आपको बता दूं, ये जल्दी ख़राब हो जाती है, तो एक बार खाने के बाद इसे फ्रिज में रख के यूज़ करें, वरना दूसरे टाइम तक ये ख़राब हो जाती है। अब सारी चीज़ों से इसे सजा देंगे, फ्राइड अनियन, काजू, नींबू और कोतमीर पुदीना और घी। तो बहुत ही मज़ेदार शादियों में बनकर तैयार होने वाली harees बनकर तैयार है। देख सकते हैं आप इसका लुक कितना अमेजिंग आया है और खाने में तो ये लाजवाब है। देखिए कितनी रेशेदार और मज़ेदार ये harees बनी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी ये harees की रेसिपी। और रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको harees की रेसिपी पसंद आएगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.